अबस्कार वैब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते है आज की प्रमुख खबरों पर कनहिया ने कहा कि भारत के भीतर आज़ादी चाहता हूं भारत से नहीं कनहिया ने कहा कि उनके प्रधान मंतरी के साथ कई मदभेट थे लेकिन वे उनके सत्य मेव जयते वाले ट्विट से सहमत है जो उनने JNU विवाद पर स्मूती इरानी के उगर लहजे वाले भाशन पर किया था क्योंकि यह सवविधान में है दिलिप घोश ने कहा कि पाक जिन्दाबाद नारे लगाने वालों के सिर काड़ दिये जाएंगे पाकिस्तान समर्तित नारे वाजी करने वालों के सिर कलम कर दिये जाएंगे घोश ने पारिटी कारे करता हो कि बैठक में कहा कि जहां पाकिस्तान जिन्दाबाद के नारे लगा रहे हैं उन्हें उपर से 6 इंच काड़ दिया जाएगा अब दन बदल गया है घोश ने चरंपंथि और आतंगवादियों की मदद करने वालों को भी चेताया जो कोई राष्ट विरोधी बयान देगा हुने सजा दी जाएगी हम ऐसी चीजों को सहन नहीं करेंगे शेड़े के साही मंदिर में चली गोली शेड़े के प्रसिद साही बाबा मंदिर में ड्यूटी पर तैनाक पुलिस कर्मी की राइफल से गुरवार को दुरगटनावश गोली चरने के कारण अफरात तफरी मच गई गेट नंबर दो पर तैनाक कॉंस्टेबल नकुलफाल के ड्यूटी खत्म होने के बाद अपना हतियार साह गर्मी को सौप रहा था उसी दोरान यह हाथसा हुआ एवर्णनगर के पुलिस अधिक शक्स और अप्तरिपाटी ने कहा कि पहली नजर में राइफल सौप ते वक्त उसका ट्रिगर गलती से दब जाने के कारण यह हाथसा हुआ लगता है उन्होंने कहा कि हमने हतियार को जब्त कर लिया है और जाज के बाद दोशी के खिलाफ कारवाई की जाएगी इस आजसे में किसी को कोई नुकसान नहीं पहुचा है